नमस्कार मित्रों, आज हम मराठों का सबसे अद्भुत और प्रसिद्ध शस्त्र देखेंगे। इस शस्त्र को पट्टा कहा जाता है। इसे दंड पर पहना जाता है, इसीलिए इसे dand patta कहा जाता है। और फिर ये बाद में दांड पट्टा नाम से बहुत ही मशहूर हुआ। बाजी प्रभु देशपांडे जी ने केवल 300 मावलों के साथ सिद्दी जौहर के हजारों सैनिकों को रोक कर रखा था और बाजी प्रभु देशपांडे दोनों हाथों में इस पट्टे को पहनकर लड़ते थे। पट्टा चलाने की सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि इसमें बहुत ही अचूकता की ज़रूरत होती है। ये बहुत ही लचीला लेकिन धारदार और मजबूत शस्त्र है, इसलिए इसे चलाने के लिए हाथों में शक्ति के साथ-साथ बहुत ही लचीलापन, फुर्ती और एकाग्रता की आवश्यकता होती है। अभी आप देखेंगे कि पट्टा चलाने के लिए कितनी अचूकता और एकाग्रता की आवश्यकता होती है। यहाँ पर इन्होंने दो नींबू रखे हैं और ये दोनों नींबुओं को बीच में से सटीकता से अलग-अलग तरीके से काटेंगे। इतने दूर पकड़े हुए होने के बावजूद भी कितनी सटीकता से ये नींबू को काट सकते हैं, ये देखने लायक हैं। पुराने समय में जब भी शत्रुओं को मारकर आगे चले जाते थे, तब कुछ लोग पीछे रहते थे और जो भी शत्रु अर्धमरी अवस्था में पड़े हुए होते थे वो फिर से उठकर पीछे से वार न करे या फिर युद्ध न शुरू करे, इसलिए उनकी छाती पर पैर रखकर जोर से उनकी गर्दनों को उड़ाया जाता था। यही करतब आज ये नींबुओं के साथ कर कर दिखा रहे हैं। इसी प्रकार से पट्टा चलाते हुए आपके हाथों में कितना कंट्रोल है, कितना संयम है और कितनी अचूकता है, ये दिखाने के लिए ककड़ी को पेट पर, गर्दन पर या फिर मुंह पर रखकर काटा जाता है।
ये देखने में आसान तो लगता है, लेकिन ज़रा सा भी ज़ोर से काटा गया या फिर पट्टा नीचे गया तो गर्दन या पेट आसानी से कट भी सकता है। वर्षों वर्षों के निरंतर सराव और अभ्यास के बाद इन्होंने ये सिद्धियाँ अपने आप में प्राप्त की हैं। आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे नीचे कमेंट्स में ज़रूर बताइए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगली वीडियो में नए शस्त्र के साथ। जय श्री राम।